जानकी जी का कमरा जब जानकी जी अपने कमरे में आती है तो देखती है कि वहाँ यश्वर्धन जी, यश्राज जी और पाइल जी पहले से ही बैठी हुई है जानकी जी को देखतर पाइल जी कहती है क्या कहा शिवराज ने? क्या वो मान गए दूसरे शादी के लिए? जानकी जी कहती है शादी को लेकर उनकी कुछ शर्ते है जो अभी तक उन्होंने बताई नहीं है पायल जी कहती है हमें उनकी सारी शर्ते मन्जूर है बस हम इतना चाहते हैं कि शिवराज की जिन्देगी में कोई अच्छी सी लड़की आजाए जो शिवराज और शिवांश दोनों को संभाल ले लेकिन हमें कोई अच्छी लड़की ढूनने भी तो पड़ेगी न इतनी जल्दी तो कोई लड़की मिलेगी भी नहीं जानकी जी कहती है हमारी निजर में है एक लड़की पायल जी कहती है कौन मा जी जानकी जी कहती है हमारी बच्पन की सहली गायतरी की पोती आराथ्या बिल्कुल वैसी है जैसा हम चाहते है पायल जी कहती है लेकिन मा जी वह तो जानकी जी कहती है जानते हैं हम कि आप क्या कहना चाहती है लेकिन इन सब में उनकी कोई गल्दी नहीं थी उनोंने भी धोका खाया है हमारे शिवराज के लिए वर्ण जानते हैं हमारी बात को मान लेंगे जानकी जी कहती है जी बिल्कुल सही कहा अपने अब रात बहुत हो चुकी है अब दोनों अपने कमरे में चाहिए अगले दीन रिशिकेश चौधरी बवन डाइनिंग टेबल का सीन गर के सभी लोग नाश्टा करने के लिए बैठे हुए थे तभी गायतरी जी का फोन बचता है फोन पर फ्लैश हो रहे नाम को देखकर गायतरी जी के चहरे पर मुसकान आजाती है गायतरी जी कहती है हेलो कैसी हो जानकी जानकी जी कहती है हम अच्छे है तुम कैसी हो गायतरी जी कहती है हम भी ठीक है और सुनाओ कैसे याद किया जानकी जी कहती है गायतरी हम तुमसे एक इंपोर्टन बात करना चाहते है शिवराज के बारे में तु तुम जानती ही हो हम चाहते हैं कि तुम अपनी पोदी का हाथ हमारे शिवराज को दे दो गायत्री जी उनकी बात सुनकर हैरान हो जाती है और एक नजर आराथ्या को देखती है जो नजरें नीचे किये हुए चुप चाप नाश्ता कर रही थी गायत्री जी कहती है सब कुछ जानते हुए भी तुम जानकी जी कहती है इसमें आराथ्या की कोई गलती नहीं थी और हम जानते हैं हम जो कर रहे हैं उससे दोनों बच्चों की जिन्दिगी सवर जाएगी गायत्री जी कहती है शिवराज मान गया है इसके लिए जानकी जी कहती है हाँ गायतरी जी कहती है हम भी तयार है इसके लिए हम घर में सबसे बात करके तुम्हें खबर करते हैं जानकी जी कहती है ठीक है उदैपूर राठोर विला जानकी जी आराथ्या की एक फोटो लेकर शिवराज के कमरे में जाती है शिवराज की रूम का सीन जानकी जी कहती है शिवराज देख तो मेटा यही है वल लड़की जिससे हमने तेरे लिए चुना है आरात्या नाम है उसका देख तो कितनी सुन शिवराज धीरे से मगर कड़क आवाज में कहता है हम शादी अपने बच्चे को मा का प्यार मिल सके इसलिए कर रहे हैं खुद के लिए बीवी नहीं चाहिए हमें इसलिए यह तस्वीर यहाँ से आप ले जा सकती है और कल हमने कहा था कि शादी के लिए हमारी कुछ शर्ते है तो आप हमारी शर्त भी सुनते जाएए एक, यह शादी सिर्फ शिवांश के लिए हो रही है दूसरी, इस गर में शादी करके जो भी लड़की आ रही है वो हमसे किसी भी तरह की कोई उमीद ना रखे वह सिर्फ शिवांश की मा होगी हमारी पतनी नहीं अगर उनकी वज़े से हमारे शिवांश को थोड़ी सी भी तकलीफ हुई तो उसी वक्त हमारा रिष्टा खत्म हो जाएगा और शिवांश को लेकर हम कोई लाकरवा ही नहीं बरदास्त करेंगे इतना सब कुछ बोल कर शिवांश अपने कपड़े लेकर भी शिवराज की शर्ते मानने को तयार नहीं था लेकिन जानकी जी ने सब को समझाया सब को शर्ते मानने के लिए भी कहा ना चाते हुए भी सब ने शिव की शर्ते मान ली रिशिकेश चौधरी भवन जानकी जी से बात करके गायतरी जी एक नजर आराथ्या को देखती है फिर चुपचाप अपना नाश्ता करने लगती है सब नाश्ता करके जैसे ही उठते है गायतरी जी अचानक से वेहोश होकर गिर जाती है आराथ्या अपनी दाधी को देखकर चीक पड़ती है सब लोग गायतरी जी को उठाकर उनके कमरे में ले जाते आनंद जल्दी से डॉक्टर को बुलाता है डॉक्टर गायतरी जी की चेक अप करके कहता है इनको किसी गहरी बात का सत्मा लगा है इन्हें ज्यादा से ज्यादा खुश रखने की जरूरत है इतना कहकर डॉक्टर वहां से चले जाते हैं थोड़ी देर बात गायतरी जी को आपको संभालती क्यों नहीं है आप अपने आपको गायत्री जी बहुत बुश्किल से आरात्या को चुप करवाती है गायत्री जी कहती है खुडिया मेरा एक ही सपना है तेरा घर बसता हुआ देखने का प्लीज खुडिया मेरी बात मान और शादी के लिए हां कर दे मरने से पहले में तेरी हस्ती, खेलती, ग्रिहस्ती देखना चाहती हो। आरात्या कहती है, आप जो कहे मुझे मन्जूर है दादी मा, पर प्लीज ऐसे बाते मत कीजिए। महेश जी कहते है, जब गुडिया शादी के लिए मान गई है, तो उनके लिए लड़के भी तो ढूनने पड़ेंगे। गायत्री जी कहती है, उसकी कोई जरूरत नहीं है, एक लड़का है हमारी नजल में, जो हमारी गुडिया को बहुत खुश रखेगा और उस गर में हमारी गुडिया रानी जैसी रहेगी। विवेक जी कहते हैं कौन है वो लड़का मा गायतरी जी कहती है हमारी सहली जानकी का पोता शिवराज थोड़ी देर बाद जानकी जी के फोन पर गायतरी जी का फोन आता है और वो कहती है कि आरात्यार शादी के लिए मान गई है